कि पूलिए जीदी एडर भेडिया एक बार एक वन के पशुओं को ऐसा लगा कि सभ्यता के उस थर पर पहुच गए है जहां उन्हें एक अच्छी शासन व्यवस्था अपनानी चाहिए और एक मत से यह तै हो गया कि वन प्रदेश में प्रजा तंत्र की स्थापना हो गए पशु समाज में इस क्रांतिकारी परिवर्तन से हर्ष की लहर दोड़ गई की सुख सम्रद्धी और सुरक्षा का सवाड़न योग अब आया और वह आया वेट करो बेड्व और बेड़िया चीजेँ हमें स्थोरी स्थाट करने से पाले समझ नीपड़ेंगी रहले तो सबसे बेसिक चीज जो लोगया होता है शीब और बेडिये का मतलब क्या होता है वुल्फ एक और चारेक्टर इस टोरी के पीचने आएगा जिसका नाम है शीयार वो लिखा है यहां पर अब स्टोरी लिखिया हरी शंकर पर साइजी ने फिर से इनका जो जन्म है वो है 1924 में और 1995 में इनका नितन हो गया मुझम हो जो भीको बेल मुझम हो जो हो ते युवस रुड़ भी और में इनके बार में जो में समाज ना पड़ाए बोगे कि पर साइजी विएंगल लेकल को यहां विएंगल मिला डल क्या हो उड़ा घुड़ आखिरेट ना वियंगे वारे लिए बड़ा इंपॉर्ड वोड़ है क्योंकि पूरी स्टूरी को समझने के लिए इस वोड का मतलब समझना बड़ा जुडूरी है कि वियंगे का मतलब अबलो खुद आप यांगे क्या मतलब हुमर कि आप येस आप वियंगे को कमेटी बोल सकते लूज़ी आप वियंगे को रूज़ी हूमर बोब सकते हूग सुडूरी अमारे लिए इस टोरी में जो मतलब है वह है वो है ताना मारना, ताना मारना मतलब तुटांट, व्यंगे का मतलब हजी उडाना भी होता है, व्यंगे का मतलब चुठी लेना भी होता है, बट ये जो स्टाइल है, ये जो स्टोरी लिखने का जो स्टाइल है, ये पूरी जो स्टोरी है, और खासकर जो ऑथर भी हैं, हरी श और शोछन पर कजह मोज़तार पर करारा वा तो शूठता पर कड़ते हैं तो मतलब यह सामाजिक और राजनाश्य का मतलब यह हुआ समाजिक मतलब मतलब फेतना सोषिल तला हुखसोज एक हुखसवा them उसे मतलब मतलब पॉलेटीकट वियाब तो मतलब फैला हुआ ब्रश्टाचार मतलब करप्शन आपको समझा रहा? समझा रहा शोषण मतलब एक्सपोटेशन करारा मतलब सटीक I'm sorry, करारा मतलब कृष्प सटीक का मतलब अक्यूरेट नोट कर लिया विटा? समरा वगर ये पूरी लाइन को दुबारा से पढ़ेंगे फिर से लाइन को पढ़ेंगे क्योंकि ये लाइन हमारे लिए स्टोरी समझने के लिए बड़ी जुरूरी है और क्यों जुरूरी है मैं आपकी दो कृट में हुझा जाजत है उन्होंने सामाजिक और राजनाथिक जीवन इन सोशल और पॉलिटिकल लाइफ में व्याब्त भ्रष्टाचार और शोशन जो करप्शन फैली हुई है जो एक्स्प्रोइटेशन फैली हुई है पर करारा एवं सटीख व्यंगे किया है इनका जो स्टाइल है वो यह है कि जो इंडियन सोसाइटी में जो सोशल है जो पॉलिटिकल लाइफ है उसमें जो करप्शन है उसमें जो एक्स्पाइटेशन है उसका करारा मनदब गी एस गेवन अवरी क्रिस्प एड एकुरेट इसमें आपको मोस्ली हिंदी के हिंदी मिनिंग होंगे मैं जो यह ले रहा है उसमें मैं जो कॉमन लैंग्वयज इंगलिश लैंग्वयज इसमें आपको जल्दी समझा रहे उसमें संझ आ इस रफ़ बश्य इस सब्सक्राइब करते हैं कि इनके टॉपिक्स इनको कौन से अच्छे लगते हैं इनको करप्शन पर जादा इनका फोकस है और यह जो स्टाइल रहा है इसको बोला जाता है ऐलेग्री समझ आपको स्क्रीम पर दिक्रा है जी दिक्राइब कि अस्टोरी पोर्म और पिक्चर जैट कैन बी इंटर्प्रेटर्ट पुर्वीला इड़न मीनिक अपिकली अमॉरल और पुलिटिकल वन बेटा समझा रहा हूं इसका जो सबसे फेमस जो स्टाइल है एलेगरी का जो सबसे फेमस टाइल है वह है अनिवल फाम कभी ताइम एले जोर्ज आर्वल का इससे सटेरिकल अलेगरी मावला समझा रहा है समझा रहा है और इंकलिंग की मेभी जो यह स्टोरी भी लिखी रही है जो आम बात कर रहे हैं नाइटिन फॉर्टिफाइव में अनिमल फाम पुब्लिश्वी है अरी जैंकर परसाहिजी उसी टाइम जो आ किट नाइटीन फॉर्टिफटी नग को विखी वही नाइटीन फिर्टीन फिर्टीन में परसाहिजी वोड़ी अराउंट फुटीफफइज गया फॉर्टीफटीज गया तो अगर आपको हिंदी टू हिंदी के मीनिंग साहिए उसकी अलग पीडियो आपको बिलाएगी तो एक बार एक बार एक वन के पश्वों को ऐसा लागा कि वे सभ्यता के उस थर पर पहुंच गए हैं जहां उन्हें एक अच्छी शासन व्यस्ता अपनानी चाहिए तो सभ्यता मतलब सिविलाजेशन स्थर मतलब लेवल शासन में स्था मतलब एड्मिस्ट्रेशन अपनानी चाहिए तो एक वन था एक जंगल था एक फॉरेस्ट उसमें अनिमल्स को लगा यार अब हम सिविलाजेशन के इस लागल तक पांचे हैं कि अब हमें जो एड्मिस्ट्रेशन है उसको थोड़ा सिस्ट्रमाटिक करना चाहिए हमें डेमोकरसी लेकानी चाहिए एक मत्से यह तैर हो ग एक निमाक्रसी इस्टालीश्में को डिमाक्रसी है तो मतलब जली ओवा कि यह खोगया और एक्ट्शन में एक डिपरिजेंटेटव बनेंगे और जो और पांचे 2 प्र प्रशू समाज में इस करांटिकारी प्रिवर्तन से हर्श की लेहर जोड़ गई और सुख्ण समरिदी और सुरक्षा का स्वर्ण यूग अब आया और वह आया तो इस लाइन को समझते हैं पशू समाज, समाज मतलब सोसाइटी, करांतिकारी मतलब रेवलूशनरी, परिवर्टन मतलब चेंज, लहर मतलब रेव, समर्दी मतलब प्रॉस्परिटी, स्वर्ण यूग, यूग मतलब गोल्ड नेज तो एनिवल्स की जो सुसाइटी ए उसमें यार बेरी हैपी कि यार अब तो मतलब सब्कुच एक तम जबर्दस होने वाला है बोल्ड नेज ऑफ सेप्टी एंड प्रॉस्परिटी आने वाली है प्रदेश में हमारी कहानी ने चरन भहरे हैं उसमें भीडे अभुप की नहायत नेक इमांदर गुमल वही तयालू ने दोश पशू जो घास तक को फूख कर खाता है भीडों ने सोचा कि अब हमारा भय दूर हो जाएगा हम अपने प्रतिनदियों से कानून बनवाएंगे कि कोई जीवधारी किसी को न सताय न मारे सब जीए और जीने दे शांती स्नेह बंदुत्व और शहयोग पर समाज अधारित हो इदर भीडियों ने सोचा कि हमारा अब संभर का लाया भीडों की संख्या इतनी अधिक है कि पंचायत में उनका ही पहुमत होगा और अगर उन्होंने कानून बनाया बना दिया कि कोई पशू किसी को न मारे तो हम क्या खाएंगे क्या हमें घास चनना सीथना पड़ेगा कये वृण बने हमारी कहानी ने चरण अधरे आँ मारे स्थोरी ने पिया रखे तोम्लेक कि स्टैल यह तोम्य पड़या है मतलब अगर आप इसकी क्याओ है तो इसका मतलब यह होगा, चरण मतलब पैर, धरे हैं मतलब रखे हैं, बट लेखा किया कहने की कुछ कर रहा है कि जहां से हमारी स्टोरी स्टार्ट हो दीज़ा है, पिटा समझार? पिटा समझार है, उसमें भेड़े बहुत कम थी, जो भेड़े हैं वो तो कम थी, आप बेड़े बहुत थी, बेड़े जो है वो बहुत जादा थी, निहायत मेक, अब यह जो लिखा जा रहा है, यह जो लाइन लिखी जा रही है, यहां तक वो लिखी जा रही है, भेड़ों के बारे में, निहायद ने वेरी नाइस निहायद मतलब बहुत जादा नेक मतलब नाइस इमांगार ओनेस्ट कॉमल मतलब सौफ सौफ विरेई डीसेंट दैयालू काइंड दिर्दोश मतलब बिना दोश के पशू जो घास तक को फूक फूक कर खाता है कि जब वह घास भी घाएगा तो उस से हमें यह बोलना नहीं है कि यह जो है यह सटायर है वाए तो हमारे पास थी तीन जीव जंतु है कौन से कौन से कि भी दूसरे कौन से का भी या और एंटीसरे कौन से सियार को बेर गठान होगा वैडिय को न ओगा वोर्फ द्स यह रगाउ जयकॉन कि यह ढूं गेक्ष न गेक्ष्य मेनिंगे इंग्लिश पर बत इन सोसाइटी वह तारिय तेल युद छी पाल हो फिल्ए कि अच्छल में है ए ए ए इंडिन सोसाइटी में एंडिलिए पीपल पीपल, इंडियन सोसाइटी का है, किसी भी सोसाइटी का अब ले लो, इस पीपल, वुल्फ क्या है, वुल्फ सब बड़े लोग, इस केज में जिस ये जो स्टोरी चल रही है, इसमें जो घेडिया है, वे आर दो पॉलिटीशन, मेटा समझा है, मजा रहा है, और जो क्या माने जाएंगे, हाइएर फ्लास, इसमें, जैसे हम जब स्टोरी पढ़ेंगे, तो स्टोरी में, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो स्टोरी में पहले ही समय लीजिए, जैसे सियार के बारे में जो लिखा जाएगा, तो ये देखो, विदवान, विचारक, कभी, लेख तो आप ये मान सकते हो, कि जो इसे बोल लेते हैं, जो थिंकर्स हैं, जो ऑथर्स हैं, जो राइटर्स हैं, जो पोएट्स हैं, ये तो फर्स्ट कैटेगरी लेखक में बोला, दूसरी कैटेगरी अफ पीपल, तो लेखक ने बोला है, वो कौन है, नेता और पत्रकार, नेता और पत्रकार, तो दूसरे पॉलिटीशन्स जो है, पॉलिटीशन्स जो है, और पत्रकार, पत्रकार मतलब जनलिस्ट, अब तीसरी कैटेगरी के जो लोग, जो लेखक, इनको सियार बोलने वाला है, वो कौन ह दर्म गुरू मतलब रिलुजिस पीड़ु तोप सिच्वेशन यह है कि जब आप इसको पढ़ेंगे जब स्टोरी को पढ़ेंगे तो विल अलवेस कीप दिस इन माइन इन पिर जो ऑथर है वो बेड़ किसको बोल रहा है अबिटा इसको बोल रहा है यह बोलना नहीं हमने कॉमन भी को बेड़िया को का वो क्या बोल रहा है अब है आप लगेशे खुड़िया कि इस थे आप शुड़िया कि विलिजिस पीव लो डोज पुल पुल अ आप लिजिए ज़िएगेंड़ नहीं सबुझ भाएंगा क्या है नियूसरा यह जब सिंट्धिए हो तो जो पॉलिटी जन है उसके यू इसके लेवर में आर्टिकल लिखेंगे या तो फेऑर में लिखेंगे यहां स्की अगेश्य दिखेंगे जो बेशने हैं उसके अगेंस लिखेगा, समझा रहा है मैंटम? समझा रहा है पॉलिटिशन भी दो तरह आगे होते हैं, एक तो रूलिंग क्लास होगी, जो की रूल में और दूसरी अपोजिशन होगी, पिटा समझा रहा है समझा रहा है को सब्सक्राइब करें एक फॉबजिशन को सब्सक्राइब एंगे अवरीबडी इन इस ओन वे पोड़िटर पर आप जस्ट पुशिंग दूंद अग्ड़िशन तो नीज ओका जाओ गगगे नीशिवर में देखोगे टीव पे पे देखोगे यूट्व पे देखोगे अच्छल ट्वीटर में बड़ाश ओचा होगा है तो जो वहां को तूटर इस प्रिटिशन जो है वह आपकेले बिखर आप आपना समय रहे हैं। एड़ गड़े ऐसा नहीं है कि जो पॉलिटीशन है सारे के सारे रूल ही कर रहा है कुछ रूल कर रहे होंगे हरताइं हरताइं जो है वो कि अध्यूवर्च आपाई देवोर्टीशन है रूलर्ण रूलर्ण और और डार रूलर्ण थीडिशन है ओड़े नंगर्ण उस तो यह जब स्टोरी पड़ेंगे यह डीटो कीप इन माइंड यूजुदी नंगर्ण थे अट मॉट्टार इस राइट अब दे प्रेट का टे आप कोई बी आवर अपर रहे हो या किसी धन गुरो को सुंधरे खो, अ पॉलिटीशन विसी पॉलिटीशन भी जैनलिस्ट सुंधरे हो तो अच्छुड हो इंग ऑन्यूद वे अवेश बहुन वेश्ट कि अवेश्ट आप का। अमज़ आरा that everybody has or her agenda to push नहीन स॓झ मैं अन ईखर समय जा आरा और उसमें जो बेफुम है कोई नम बनता है? बेफुम्स कॉमन में नमत राटार और बेफुम्स बनाते ही कन लोग है? इसलिए उसमय जर्ल मनते है? नहीन बनता है? टूमज़ आरा तो कॉल्समामन को कमनमा को बेपुख कॉल मोलं बनाते है इह लोग बनाते हैं इस ब्यूच्व पेटोह ओ बनाते हैं इस में आधेख सत्चाईर एंडा फरी घटूच Лबादे, यह को बनाता है इस अन्समेट जेडे य। अदेक्वा इसट्णांन। यहां तक समझा करके तो हुए यां नित पर शुचारा नेर दोषट जाकी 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 जानके लोगों को तंग नी करता है वहाज तक को फूक फूक करता है वो पड़ा इसीजन से लेता है बेड़ों ने जोचा कि अब हमारा बहर दूर हो जाएगा तो बेड़ है अब फॉरेस्ट में जो बेड़ है वो बोलते हैं यार हमारा डर जो है वो खतम हो जाएगा हम अपने प्रती नदियों से कानून मनवाएंगे प्रती निदी मतलब हमारे जो भी कि उन्हें लौग बनवाएंगे कि कोई जीवधारी किसी को ना सताए ना मारे तो गौण वरी आइडिलिस्टिक देसे कि यहां हम ऐसे रूल बनाएंगे कि कोई भी जो लिविंग भी है वो दूसरों को तंग ना करे सब जीए और जीने सब जीए और जीने बें शांती स्ने शोमें जाने बंदूत्व और स्हईयोग पर समाज अधारित, अधारित मतलब स्थायटी, सहयोग मतलब कॉपरेशन, बंदूत्व मतलब ब्रधर भ्रूट, तो पीज होगा, लव होगा, ब्रधर उड़ होगा, कॉपरेशन होगी, और ये सब चीज़ों पर जो सुचाइटी ह है वह अधारेत होगी पैने जारा है समझ आ रहा है अधल जैसे मतलब अपनी यह निए फ्रेंच रेवलुशन तो ऐसे मान लोगी फ्रेंच रेवलुशन होगी अब फ्रेंच रेवलुशन में क्या थे वो तीन क्रामेटरस क्या थे याभे फोस्ट्स था सेकेंड लास था थो थूर्ट्स था इधा वो क्या था इस जी किसे थी नो डेटर्णेटी लिवर्टी रेटर्णेटी और कि कॉल लेटिए तो जैसे फ्रेंक्स रेवलूशन में यह था तो उसी तरह अब हमारा जो जिस फॉरेस्ट की बात हो रही है उसमें एकनुम रेवलूशन हो गया है और सारे जो बेड़े हैं सब कुछ हो गया है तो चांती इसने बंदुत्तु सईयोग और समाज पर समाजो है वो अधारत हो इदर बेडियों ने सोचा कि अब हमारा संकट काल आगया यहार हमारे लिए बड़ी प्रॉल्ब आगी बेड़ों की संख्या इतनी अधिक है कि पंचायद में उनका ही बहुमत होगा अगर आप ड सक्कुर्वान कर्स अगर टी अगर शितेंचने उनको उसीतें इनके जादा वोट वेक्वेड़्ेंटम् compound the वो बीकिस को हो आप शीप कर फिता समजने आ को पहले बना दको सब्सक्राइब यह नहीं से आप हैं कि कर णिणा है कि Ti अब आगे पड़ो जो जो चुनाफ समी पाता बेड़ों का उलास बढ़ता जाता जो जो चुनाफ समी पाता बेडियों का दिल बैठता जाता एक दन बड़े सियार ने भेडियों से कहा मालिक आचकला बड़े बदास रहते हैं हर भेडिये के आसपास दो चार शियार रहते ही है जब भेडिया अपना शिकार खा लेते है तब वे सियार हडियों में लगे मास को खुतर कर खाते है और हडिया चूशते रहते है वे भेडि कि आज पास लिव राते चलते हैं उसकी सेवा करते है और मॉके बे मॉके हुआ हुआ चला कर उसकी जय बोलते हैं कि अंदर में पून ओज़ता है कि उड़ा समीप आता समीप मतलब नहीं है बेड़ों का उलास बढ़ता जाता वो बड़े कुछ थे यार अभी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा फ्रेश रेवलुशन आ रही है तो जो जो तुना आप समीश पाता बेडियों का दिल बैठा जाता वो बिचारे निराज हो रहे थे यार अपना तो खाना बानी बंद हो आप यह जो है यह आपको डिस्क्राइब कर रहा है किसके बार में तरह बार बार याद रखना है जो सीर रहे वह अपने यहां पर यह जो बैठे हों लोग इन में से कोई लोग होंगे आप संद्धा जो ऑथर है उसे पूरी सुस्एटी को तीन तरह की लोगों में डिवाइ लैंट करेंगा और सियार जो है वह वह को हैं कि पूt टीक देवरें जेंड़ा अरवराण है हर भीडिये के 700, 24 शियार रहेते हैं व Спयार वा कि डिसक्राइब करा है। जब भीडिये अपना शिक्राइर खा लेता है, Стब यह शिजार हडियों से स्वेल लगे मासज़े को कुतरगर खाते हैं। और हडियों हैं चूजते रहते यह इनका काम है इसHebenay के आपसवा लगरते रहते लो हनलाते चलते हैं और उसकी सेवा करते हैं और मॉक्य बे मॉक्य हुआ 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 चलाकर उसकी जैव होते हैं अभ अब में गैए लकुष मुषण काफ़ों भों करता है कि जो बेडियों को सब्सक्राइब करता है तो तो धो भी जराना भी ऑनता जाता है कि जो भी मुषण véritableना कि शिकार करें यह जी में जराता है कि जो भी किसा हम चारे मिभी मी करेंगा दिन टाख़ेंगे कि यह गरों हृए गार हडियों में लगे मास्क को पुतर कर खाते हैं और हडियां चूस से रहते हैं तो भेडिया करेंगा शिकाथ उसके बाद वाटेवर भी दर लेफ्ट ओवर्स डैट आई विल है नहीं समझ में है तामाज वह रहा है और सुसाइटी में वही वह बुला ज़ा रहा है तो बेसे रहीं समझ जनलिस्ट अब जो डिर्कट ली तो पॉबलिक एक्सप्राइट नहीं कर सकता हो क्योंकि इलक्शन यह लड़ेगा वह क्या गरेगा पॉलिटीशन को आगे गरेगा और ऑटीशन की आगर गरेगा और वह जो जो जनलिस्त है वह जो लेफ्ट ओवर जो वा एजेट फॉर्द भेडिया समझा रहा है इनका काम है कि यार इनका जो पॉलिडिशन हैं उनकी हेल्प करना उनका पुछ करते रहना और उनके जाप दूआ सलाम करना विटा समझा रहा है मौके मौके मंदल्ड टाइं टाइं टाइंड पर एक या और अगर अगर तो खाना तो तो प्रदो किसी एल्प उनको कर नहीं बढ़ेगी तो वह तो इसकी लेते हैं वेडिये कि पर समझा रहा है समझ आ रहा है आगे हो तो बुड़े सियार ने बड़ी गंबीरता से पूछा महाराज आपके मुक्चंदरपर सिंता में के मेग क्यों चाया है खेर बेड़े ने कहा तुझे क्या मालूम नहीं है कि वन प्रदेश में नई सरकार बनने वाली है हमारा राज तो अब गया सियार ने दाथ में बोर कर कहा हम क्या जाने महाराज हमारे तो आप ही माई बाप है हम तो कोई और सरकार नहीं जानते आपका दिया खाते है आपकी गुन गाते है भेड़िये ने कहा मगर अब समय ऐसा आ रहा है कि सुखी सुखी हड्डियां भी चबाने को नहीं मिलेंगी सियार सब जानता था मगर जानकर भी न जानने का नाटक करना न आता तो शी सियार शेर न हो गया होता कि अपर से तुड़ा समझते हैं कि क्या चलता स्कीन क्या चलता बुड़े सर्दा बुड़े जियार ने बड़ी कमीर सब पूचा माराज आपके मुख चंदर पर चंता के में क्यों चाहे हुआ है अब हमें कुछ चीजें समझनी पड़ेंगी पहले तो उसकी लेंग्विज देख उसका मोलता है महाराज मुख मतला फेस चंदर मतला मून तो यार फेस विचिस राइका मून पर चिंता के मेग चंता मतला वरी और मेग मतला प्लाउड यह हमने जो वर्ड है यह पहले भी प अच्छा में यह हमने असपर भी पड़ा था बहू के वगव दावे पड़ा ना जी तब भी कुछ ऐसा की डिस्क्रिप्शन था कंदा कंदा का जी फेस अप दमून वस डाक अंशाइड हो यह जए लिखा गया कि कंदा का जो चांद का जैसा मुक्रा है उस पे घटा साही अच्छा मुण के सामने जब ब्लाक क्लाउड जा जाते हैं तो मून इतना सुनता रहा है और इस कवरड़ ब्लाक क्लाउड तो उसकी जो ब्यूटी है वो चुप जाती है उसके वर्ट जिक इने सई वर्ट करता है तो मिजदा मतलब सीरिसमेस कि अधर बेडिया ने का तुझे मालूम नहीं है अब बेडिया और चिड़ जाता है कि नाटक कर रहा है कि वन प्रदेश में नहीं सरकार बने वाली हमारा राश्क्राप किया सियार में दान्द निपोर्गर कहा अब यह इंपॉर्टन है इसना मतलब नोट कलना चाप्रूस इस अधर नहीं कोई और शरकार नहीं जानते हैं आपका दिया काते हैं आप पिर उन गाते हैं तो अगर अगर आप समय ऐसा आ रहा है कि सूकी हटिया भी चबाने को नहीं देंगी मतलब सिच्वेशन इतनी कराब होने माली हो सियार सब जानता था मगर जानकर भी ना जानने का नाटक करना ना आता तो सियार शेर ना हो गया होता अब यह जो लाइन है फिर इंपॉर्टन है इस चप्टर के लिए बटा समझ में आ है समझा रहा है सी वान देंग नदीग न जो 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 है उसको सियार की हल्प की जूरून पड़ती है नई गल्फ सियार की हल्प क्यों लेता है एक तक पाकि वो मतलब अपना पतलब देधिया सियार अप्ना अब दधार्ट करता है इसको पगड़ लेता है इसको फोजिए पगड़ना हूँ इसन्ट को एनी हैंकर सब्समाइब कि अच्छाइटी में था कि he is talking about the society तो यह तो बनेगी एक स्वाइटेशन के लिए इन्होंने विचारों नहीं क्या करना है अब उसमें भी केटिगरीज एक तो होगी इसकी बेडिये की एक होगी सियार की बेटा नहीं सोगा है समझारों और यहां पर रहे है लाइन्स अब ये दोनों को तो आपस की इन दोनों को आपस में दूसरी की सुरूरत है ये लाइन को किसी की सुरूरत नहीं सोगा है समाजारां So what do you think in the society What can we align? मतलब जो जो खुदी बेड़ों का शिकार का लेता है उसको ये सब इनकी सिरूरत नही है तो पिलिन है, मतलब कॉपरेट है कॉपरेट है मतलब ज़से मोकेश अंबानी दी जुकरबग ले ले इंडिया में अंबानी ले तो यहां वो यह कह रहा है कि अगर जानकर भी ना जानने का ना टक करना आता तो CR शेर ना हो यह ओजा यह इनृत है तो जो CR है अगर इतना यह अगर इतना चापनूज ना होता इसको शेर बनना पड़ता है उसको खुच जागर दरना पड़ता है प्रदेश की पंचायत के चुनाव की बड़े सियार को समझाई और बड़े गिरे मंद से कहा चुनाव पास आता जा रहा है अब यहां से भागने के सवा कोई चारा नहीं पर जाए भी कहां सियार ने कहा माले का सरकस में भरती हो जाईये बेड़े ने कहा अरे वहां भी शेर और रीज को तो ले लेते हैं पर हम इतने वदनाम हैं कि हमें वही भी वहां भी कोई नहीं पूछता तो सियार ने कुछ सोचकर कहा अजाईब घर में चले जाई जाईये बेड़े ने कहा अरे वहां भी जगर नहीं है सुना है वहां तो आ आँख बंद की, नीचे के होट को उपर के दाथ से दबाया और एक टक आखाश की तरफ देखने लगा, फिर बोला, बस सब समझ में आ गया, मालिक, अगर पंचायत में आप भीडिया जाती का बखुमत हो जाए तो? समद आए? समद आए. क्या वनलो हो? यह पूरे पाराज के? हाँ, क्या अनरस्टनेंगे? यह अनरस्टनेंगे? प्रिजी कि अब दॉड जाए डिवल्फ पर अनधर इशू कि अधिक उड़िए कि ते बिकम दॉड़ विल्फ गो तो फिर दीजार ऑफ उड़िए ने में कि इन प्रड़िए ने पर दो अगर उड़ए ने की वाड़े जियार को सुझाही और वड़े-गेर गिरेमंसे का जाना गिरे मन से इन जी जाना आप पास आता जा रहा है अब यहां से भागने कि जबा कोई चारा नहीं है पर जाए भी कहां तो कहां जाए यह बुद्ध कुछ आपके किसी दूसरे फॉरस्स में जाएंगे वहां भी इस चरना हो जिए ने मुझा सब्सक्राइब तो मुझे तो अब तो यहां तो सकत में बढ़ती है तो वेडिया बोलता है अरे वहां भी शेर और इच को लेता है लुद्ध वहां भी लाइन आप बियर को लेंगे हम इतने बदनाम है तो यह सो इन पेमस कि हमें वहां पर भी कोई नहीं पूछता है तो सिआर रहा है खूब सूच कर तो पूरे मज़े लाइब अचाहव गर चले जाए अचाहव गर मतलब मुजियूम तो अधू आधमी रखे जाने लागे तो अगेर यह ओधर वो फिर से वेंग लेरा है इसाटायर कर रहा है तो यह गर रही कि अब इसके दो मतलब मों सकते हैं एक तो मतलब है था टू मिनिक्स डुपर टेजेशिम में जाते हैं नगेफ़ मुजिए में जाते हैं तो वहां तुराने लोग यह अगे है जैसे तरह नियू लखिक मैन और यह सब स्केलिटन्स रखे होते हैं इटा समझा रहा है तो इतना ओने सब्सक्राइब कर देखें कि देखें कि इतना ओने सब्सक्राइब अब यहां जो आता रहे यह तो नहीं बोलें की जोश्री करता है वहां तो आदमी रखे जाने लगे हैं अब उसने सोचना शुरू कर दिया ध्यान ध्यान मतलब थौट वगन मतलब एक्दम कुम हो जाना इडीव थौट उसने एक आँख बंद की नीचे के होट को उपर के दा बस सब समझ में आ गया मालक अगर पंचायत में आप घेडिया जाती की बहुमत हो जाए तो अब वो कह रहा है यार अगर सर ऐसे हम करें कि जो भीडिया जाती है जो आपकी जो जाती है उसी को हम अगर मैजॉरिटी में लें बस हो जाती है तो तो बोलो बेडिया चड़कर बोला बेडिया चड़कर बोला कहां कि आस्मानी बातों करता है अरे हमारी जाती कुल दस फीजदी है और भेडे तखा अन्य छोटे पशु नब्बे फीजदी है भला वे हमें काहे को चुनेंगे अरे कहीं जिंदेगी अपने को मौत के हाथ ऐसा हो सकता तो क्या बाती बुटे सियार बोला आप खिन्द मत हो यह सरकार एक दिन का समय दीजिए कल तक कोई योजना बन ही जाएगी मगर एक बात है आपको मेरे कहे अनुसार कार्य करना ही पड़ेगा मुसीवत में फसे बेडिये ने आखेर सियार को अपना गुरु माना और अग्या पालन की शपतली तो बेडिया चड़िया कहां की आस्मानी बाते करता है अब यहीं बड़ी फ़नी सी लाइन है एक यू ट्राइटो अंड़स्टांड़ सी जो सियार है वो आजमान की तरफ मैं आजमारा और नीचे जो बेडिया वो निचे जो बेडिया और वो वो जो बोलता है कहां की आस्मानी बाते करता है अजमानी पाते मतलब बजूर की मतलते हैं यह समय ऑर है यह इन्हार मोलते हैं आज अब भी शे कि खापने जा दिए अधे और इंवार डिया थेरे सपनों यासा होता होगा पाफ मह दो समझाए बना इस कैन डिस्टर अपन अफन अफन आप destण के इा डिस्टर आपारी लांड तर दिर्लेम इस जा रहां लेगी है कि यहां यह जो बुड़ा सी आठाइए इसमें दिकाया ना यह अकाश की तरफ देखने लगा उसने अकाश की तरफ देखना और कहां की आसमानी बात नहीं करता है मुंठों को जोड के उसने बोला कि कैसे पार्दू की बाते कर रहा है जाए अब जैसे पॉले बेड़े दाने छोटे बजू 90 तो हमारी कहां से मचॉरेटी हो जाएगी विटा समझा वाला वो क्यों हमें चुनाएंगे वाइब देलेक्ट अब यह लाइन फिर्जे बड़ी सुन्दर है तो फिर से इंपोर्टेट है अरे कहीं जिल्दगी अपने को मौत के हाथ सौब सक तो लाइफ है जिदिए मतलब लाइफ मौत मतलब ड़त जो लाइफ है वाई विलिट पुट इट्स लाइफ इंड हैंड है अब को समझा रहा है का रहा है सौंपरा मतलब ऐसे सिंपल समझ लो बे देना जो लाइफ है वो क्या कभी मौत के हाथ में जाके बैठेंगी आपको समझ रहा है अब इस केज में जब वो कह रहा है वात में कुछ करो वो बोलता है यार हम 10% है तो शीप है वो 90% है तो बोल रहा है कि हम मजौरिटी में आज सब्सक्राइब करेंगे जो शीप है जब तक शीप हमें सपोर्ट नहीं करेंगी तो हम मजौरिटी में कैसे आजाएंगे नहीं समझना है तभी वो इसको बोल रहा है कि कभी बढ़ी इसी लाइन लिखी है कि कहीं जिंदीगी अपने को मौत के हाथ साथ सकती है जो राइफ ह यह वो खुछ जाके डेथ के पास जाना चाती है तो शीप जो है वह हमें क्यों चूज करेंगे कागल होगे तो अजमानी बाते का लाइए कि मेटा पास समझाए कि समझाए कि बुड़ा सी यार बोला अब खिन मत होई है सर्कार आप उदास मत होई है मैं को जुगार निकालता हूं पेट कीजिए एक दिन का समय दीजिए कल था कोई योजना योजना मतलब बन ही जाएगा मगर एक बात आपको मेरे कहे अनुसार का अब यार जो भीडिया है उसके बाद कोई और च्वाइस है नहीं है जो सियार है इस एंटलिजेंट परशन जो बेडिया है वो स्ट्रॉंग है पर स्ट्यूपिड है नहीं समझाए हमें अटारा हूं यह सब्सक्राइब करेंगे यहां से दूसरे दिन से लेके दूसरे दिन से लेके नेक्स टाइम क्योंकि अभी तो पूरा कॉंटेक्स वारा समझाना था तो तो टोड़ा टाइम चला गया नेक्स टाइम तक यह चप्टर को ख़़म करतेंगे बेटा समझाए क्योंग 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 झाल झाल